नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे what is secularism और साथ ही में समझेंगे सेक्युलर स्टेट की क्या परिभाषा होती है और इसके secularism से जुड़े हुए सारे ही कंसेप्ट आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। सो, हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक बने रहे और अगर आपके वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। So let's begin. Secularism यह समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि inter religious and intra religious dominance क्या होता है। इंटर स्टेट रिलीजियस डोमिनेंस हम तब कहेंगे जब कोई मेजर रिलीजन किसी माइनर रिलीजन के ऊपर डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा होता है, जिसके अंदर हमें देखने को मिलता है कि किसी भी एक धर्म के लोगों को टारगेट किया जाता है और उनके ऊपर जुल्म किए जाते हैं, जिसका एक एग्जाम्पल हमें हिस्ट्री में देखने को मिलता है जो कि ज्यूज़ के साथ हुआ था हिटलर के द्वारा। तो अब बात करते हैं हम हमारे सेकेंड टाइप जो कि है Intra-Religious Dominance. सो, जैसे कि हम जानते हैं कि बहुत सारे धर्म टुकड़ों में बटे हैं, जैसे कि कास्ट सिस्टम इन हिंदुइज्म, जिस वजह से किसी भी रिलीजन के बीच में जब डोमिनेंस हमें देखने को मिलता है एक कास्ट के द्वारा दूसरे कास्ट के ऊपर, तब उसे हम कहेंगे Intra-Religious Dominance. इसका एक एग्जाम्पल है दलित कम्युनिटी। तो अब हम समझते हैं secularism क्या होता है। तो secularism एक ऐसी विचारधारा है जो कि विरोध करती है सारे ही तरह के गवर्नमेंट या फिर इंस्टीट्यूशन के द्वारा किए जाने वाले डोमिनेंस किसी भी रिलीजन या फिर कास्ट के ऊपर। यह विचारधारा हमें समझाती है कि कैसे किसी भी इंस्टीट्यूशन या फिर गवर्नमेंट को धर्मनिरपेक्ष होकर काम करना चाहिए, यानी कि जहाँ पर हमें इंट्रा रिलीजियस या Inter-Religious Dominance ना देखने को मिले वहाँ पर हम कह सकते हैं कि वहाँ secularism का सिद्धांत लागू हो रहा है। ये कंसेप्ट ना केवल धर्मनिरपेक्षता को जोर देता है बल्कि बाकी के सारे फ्रीडम और इक्वलिटी से जुड़े हुए एस्पेक्ट्स को भी दर्शाता है।